तो दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करेंगे Thailand women versus Malaysia women's के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा। तो सबसे पहले आपको बता दें कि दोनों टीमों में मलेशिया सॉरी थाईलैंड वुमेन्स की टीम जो है स्ट्रोंग है। जब दोनों के बीच मुकाबला हुआ था 2018 में तो थाईलैंड वुमेन ने वन साइडेड विन किया था, इनको 27 रनों पे ऑल आउट कर दिया था। तो इतनी बुरी तरह से तो इनको नहीं हरा सकते, लेकिन हाँ थाईलैंड वुमेन्स के विन करने के चांस बहुत ज़्यादा अधिक है। तो थाईलैंड वुमेन्स के पक्ष में आपको टीम बनाना चाहिए। कुछ ऐसे प्लेयर हैं जो कैप्टन वॉइस के लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं, जो कैप्टन वॉइस के सिलेक्शन पे देखा जाए तो कम है। तो दोनों टीमों के बारे में बात करेंगे, कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन अगर यदि आप इस मुकाबले को खेल रहे हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक यहाँ पर दिखाई दे देगा। इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, और मैंने कई बार आप लोग फ्री में जीएल विन करवाया है। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों लास्ट मैच थाईलैंड वुमेन्स का यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर देख सकते हो इन चंतम ने 12, चाईवाई ने उनचालीस रन और इनके विकेट कीपर ने 6 रन की पारी खेली। नन टॉप की बात की जाए तो तीनों इनके टॉप ऑर्डर काफ़ी बढ़िया। इनके अलावा टीपोच की बात की जाए, फर्स्ट मुकाबले में हम लोगों ने जिस मुकाबले में पिक किया था वहाँ पर इन्होंने काफ़ी अच्छा विकेटें ले गई थी और अच्छा खासा पॉइंट दिया था। उसके बाद से ये अच्छा खासा रन भी बना रही है और गेंदबाजी चार ओवर फुल कर रही है। अगर यदि चार ओवर की फुल गेंदबाजी करेगी तो इनसे बेहतर कैप्टन वाइस कोई नहीं हो सकता है। सेम सुतरंग की बात की जाए तो ये भी ओवर करती है फास्ट गेंदबाजी और साथ में ये भी अच्छा खासा बल्लेबाजी कर लेती है। तो यहाँ पर बल्लेबाजी में ये ऊपर भी आते हैं, लेकिन इनसे गेंदबाजी लास्ट मैच में ज़्यादा नहीं कराएगा, लेकिन हालांकि इनको ज़्यादा गेंदबाजी करना चाहिए। अब इनके गेंदबाजी देखी जाए तो गेंदबाजी इस प्रकार से रहा था। और नीचा की बात की जाए दो विकेटें ले गई सत्रह रन देकर। इनके अलावे बोनस खाम की बात की जाए, यहाँ पर दो ओवर में ग्यारह रन देकर एक विकेट, ये भी काफ़ी बढ़िया स्पिनर है। एस टी पोच ने यहाँ पर चार ओवर की फुल गेंदबाजी की, हालांकि इनको कोई विकेट नहीं मिला। पी माया एक विकेट लगे। टीपू टाबोंग सबसे गजब की गेंदबाज, इनकी इकोनॉमी हमेशा से बेस्ट रहती है। अगर यदि इनकी इकोनॉमी जो बढ़ाने का प्रयास करता है वो विकेटें दे बैठता है, क्योंकि गजब की गेंदबाज है। इनकी लाइन लेंथ देखोगे काफ़ी सटीक रहता है।
इनके अलावा सुतारंग की बात के एक ही ओवर डाला, हो सकता है ये चार ओवर डाले, अच्छा गेंदबाज है। इन बुचतम आपको दो ओवर पावर प्ले में, दो ओवर डेथ में डालती हुई नजर आएगी, तो ये भी कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएंगे। तो दोस्तों इनके अलावा मलेशिया वुमेन्स का देखा जाए तो बांग्लादेश के वुमेन्स के खिलाफ काफ़ी खराब प्रदर्शन रहा था, लेकिन इनके टीम में एक बढ़िया गेंदबाज है एस अजमी नाम का, जो कि काफ़ी अधिक विकेटें लेने की क्षमता रखती है। अगर यदि थाईलैंड वुमेन्स का विकेटें लगातार झाड़ सकता है तो वो एस अजमी है। इनके अलावा इलिसा की बात की, ये लास्ट के दो मैच से खेल रहे हैं गजब की इकोनॉमी के साथ, और इनसे पहले वाले मैच में एक विकेट ले गया। यहाँ पर कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन गेंदबाजी देखो कितना संतुलन हुआ। एम इस्माइल ने भी यहाँ पर एक विकेट ले गया, अच्छी गेंदबाजी इन्होंने भी यहाँ पर किया। इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो नूर नटासा की बात किया, यहाँ पर कोई विकेट यहाँ पर नहीं मिला। डब्लू दुरा सिंह को एक विकेट मिला था। इनके अलावा ये रहा था इनका स्कोर कार्ड। कल ही खेला गया श्रीलंका के खिलाफ, यहाँ पर देख सकते हो श्रीलंका के खिलाफ किस प्रकार से रहा था। सजमी दो विकेटें ले गए। इनके अलावा हमीजा की, की बात की, इन्होंने भी दो विकेटें ले गए। अच्छे ऑलराउंडर की गिनती में ये आती है। इनके अलावा एलिसा एक विकेट यहाँ पर, एम इस्माइल एक विकेट, तो इस प्रकार से रहा था। और यहाँ पर देखा जाए इनकी बल्लेबाजी तो बल्लेबाजी पूरी तरह से फ्लॉप रहा था। ये हंटर जरूर अठारह रन की पारी खेली। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग देखते हैं कॉम्बिनेशन क्या कॉम्बिनेशन होता है। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन देखेंगे, इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। फिलहाल फ्री में टी शर्ट अपडेट था तो वो मैंने दिया, जिनको अभी तक फ्री में टी शर्ट नहीं मिला वो भी ले सकते हो। टेलीग्राम चैनल पर वीडियो पिन होगा उनकी सहायता से। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों हमारा टीम का मतलब देखा जाए तो मैं सीधे आपको दिखाता हूँ। कैप्टन मैंने काफ़ी रिस्की एस टी को दिया हूँ, टीपू टावों को मैंने वीसी दिया हूँ। तो ये हमारा टीम है। अब देखो इसमें आपको क्या चेंज करना चाहिए। सी सुतारंग के जगह आप चाहो तो जिन्हें भी आपको लगता है ले सकते हो। पहले बल्लेबाजी में एन चाई वाई भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो जाएंगे, यहाँ पर देख सकते हो। इनके अलावा दूसरा ई हंटर है, यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करती है, तो ऐसा हो सकता है। अब यहाँ पर देखा जाए तो इनके तरफ से एडिसा की बात करें, इनके जगह आप किन किन को आप ट्राई कर सकते हो, ये भी एक बढ़िया है। डेनिया को यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। सबसे बेस्ट ऑप्शन है डब्लू दुरा सिंह, फास्ट गेंदबाजी, बेहतरीन ऑलराउंडर। एम इल्सा का सैंतीस परसेंट सिलेक्शन लगी, किस कैटेगरी का ये प्लेयर आपको पता, जबरदस्त ऑलराउंडर है, तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। ये हंटर को यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, तो ये ऑप्शन आपको खुद का डिसीजन ले लेना चाहिए। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर इलिसा को यहाँ पर पिक किया, कैप्टन वॉइस हमारा ये है। तो ये टीम आप सेव कर लो, और इनके अलावा जो आपको चेंज लगे खुद से भी चेंज करो और एक बेहतर टीम बनाने का प्रयास करो। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ, या फिर आप खुद से खेल लेना अगले मैच के अपडेट के साथ।